Back to Streamers, आप सबको नए साल की हार्दिक शुभकामनाएं। Delhi की करकराटी ठंड में आज हम Chandni Chowk पहुंच गए हैं। क्या आपको पता है Chandni Chowk की सारी प्लानिंग जहानारा बेगम ने बनाई थी, जो कि शाहजहां की बेटी थी। आज हम इसी ऐतिहासिक Chandni Chowk के एक खास जगह पहुंच गए हैं, NaugharaGali. नौघरा यानी यहाँ पर नौ बड़े बड़े घर हैं, वही जो Chandni Chowk के प्राचीन हवेलियों में से एक है। इन घरों के दरवाजे बहुत ही आकर्षक है और रंगीन भी। इस गली के अंत में एक जैन श्वेतांबर मंदिर है जो सफ़ेद संगमरमर से बना है और बहुत ही दिव्य लगता है। ये मंदिर 2500 साल पुराना है। हम Chandni Chowk के शोरगुल के बीच इस छुपी हुई गली को देखकर चौंक गए। यहाँ के दरवाजे आपको बहुत सारी तस्वीरें खींचने के लिए मजबूर कर देंगी। प्रत्येक दरवाज़ा फूल, पत्तियों, जानवरों, पंछियों और आदि के सुंदर मोटिफ्स से सजा हुआ है। पुराने ज़माने में यहाँ के दरवाज़ों में दो तरह की खटखटाने के नॉकर्स होते थे, जिसको आज हम डोर नॉकर्स कहते हैं, मोटे और पतले। मोटे वालों का इस्तेमाल पुरुष करते थे और पतले वालों का औरतें। इस स्थान का इतिहास भी दिलचस्प है। कहा जाता है कि शाहजहां ने यहाँ धनी व्यापारियों को बसने के लिए आमंत्रित किया था और उन्हें इस गली में जगह दी गई थी। आज भी यहाँ के घर उन्हीं परंपरागत परिवारों के पास है। तो अगर आप खूबसूरत दरवाज़ों के शौकीन हैं और Chandni Chowk की शांति देखना चाहते हैं तो यहाँ जाना ना भूलें। Chandni Chowk मेट्रो स्टेशन से पैदल आप यहाँ आ सकते हैं। ये था NaugharaGali का एक छोटा सा सफ़र। अगर वीडियो पसंद आई हो तो like ज़रूर करें, शेयर भी करें। अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।